और अब बिहार की सियासत आपको लिये चलते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा दिये गए चात्रों को गुरु मंत्रु प्रधानमंत्री नरेंद्र बोधी ने परिक्षा पेचर्चा के सात्वे संसकरन में देशफर के छात्रों, अभिभाव को और शिक्षिकों से बाच्छीत की करीब पौने दो घंटे तक पीम सर की मेगा क्लास में बच्चों को परिक्षा में भैतर प्रदर्शन से लेकर भैतर नागरिक बनने के गुर मिले पीम ने बच्चों के साथ-साथ उनके माता-पिता और शिक्षिकों से भी बात की प्रदानमंत्री ने बेहत सरल और मज़िदार अंदाज में बच्चों के हर एक सवाल का जवाब दिया कैसे बोर्ट परिक्षा की तैयारियां की जाएं? टाइम मानेजमेंट कैसे हो? मुबाइल के दुश प्रभावस से कैसे बचा जाए? इन सभी सवालों का जवाब पीएम मोदी ने अपने दो घंटे की क्लास में दिया इस बार पूरे परिवार में मिस्ट्रस्ट है ट्रस्ट डेफिसिट है और ये यहने आपकी बहुत अच्छी परिस्थिति को आपने पकड़ा है आपने उसको प्रस्तुत ऐसे किया घर में कोई नाराज नहों हो जाए लेकिन ये सोचने का विश्य है टीचर के लिए भी और पैरेंट्स के लिए भी कि ऐसा क्या कारा है कि हम ट्रस्ट डेफिसिट पारिवारिक जीवन में अनुभव कर रहे हैं अगर पारिवारिक जीवन में भी हम ट्रस्ट डेफिसिट अनुभव करते हैं तो ये बहुत ही चिंता का विश्य है और ये ट्रस्ट डेफिसिट अचानक नहीं होती है एक लंबे कालखन से गुजर करके निकलती है और इसलिए हर परेंट्स को, हर टीचर को, हर स्टूडेंट्स को बहुती बारिकी से अपने आचरन को एनलाइज करते रह रहा चाहिए आखिर कर माबाप मेरी बात में भरोसा क्यों नहीं करते कहीं ने कहीं तो ऐसी बाते हुई होगी जिसके कारण उनका ये मन बन गया होगा कभी आपने कहा होगा कि मैं अपनी सहली को मिलने जा रही हूँ और माबाप ने अगर पात में पता चला कि आप तो उस दिन उसके यहां गई नहीं थी तो ट्रस्ट डेफिशिट शुरू हो जाते हुआर उसने तो कहा तो वहां जाओंगे लेकिन बांदी ते वहां गये नहीं लेकिन आकर की कह दिया कि मैंने ताय किया तो उनके हैं जाओंगा लेकिन रास्ते में वहारा मन बदल गया तो मैं वहां चला गयी थी कि मैं जाओंगे